अस्सलाम वालेकुम student, I am Tanveer Hussain and you are watching Dash Campus YouTube channel. Student, आज हम क्वेश्चन है कैलकुलेट Arithmetic Mean, यानी कि इसका हमने जो है ये A.M Arithmetic Mean जो है ये कैलकुलेट करना है। और स्टूडेंट इसका चूँकि उसने कुछ नहीं कहा क्वेश्चन में हुए तो हम इसको डायरेक्ट मेथड के ज़रिए करते हैं। आप जानते हैं कि डायरेक्ट मेथड में क्या करते हैं कि सबसे पहले हम जो है इन तमाम वैल्यू को सम करते हैं। हम अगर इन तमाम वैल्यू को सम करते हैं तो इसका आंसर आता है 5.95। अब जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे लिख लेते हैं कि जो समेशन एक्स है वो कितना है, 5.95 है, और इनकी जो एन तादाद है वो कितनी है, वो हमारे पास 1 2 3 4 5 6 7, तो एन हमारे पास कितना आ जाता है 7। और जो चीज़ हमें रिक्वायर्ड है वो है एक्स बार यानी कि Arithmetic Mean. तो स्टूडेंट आप जानते हैं कि एक्स बार Arithmetic Mean जो है ये बराबर होता है summation x over N. Summation x की जो वैल्यू है वो 5.95 है और जो एन की वैल्यू है वो 7 है। अब इसको डिवाइड कर लेते हैं, तो जैसे हम इसको स्टूडेंट डिवाइड करते हैं तो हमारा आंसर आ जाता है 0.85। तो ये हमारे पास आंसर आ गया। यहाँ पे स्टूडेंट एक और क्वेश्चन है कि कैलकुलेट जो है वो Arithmetic Mean और इसका डायरेक्ट और जो है ये इनडायरेक्ट मेथड दोनों से करते हैं। तो डायरेक्ट मेथड के लिए जैसे कि अभी हमने ये साथ वाला क्वेश्चन किया था कि पहले क्या करना है कि इन सभी वैल्यू को हमने सम कर लेना है। तो जैसे हम तमाम वैल्यू को सम करते हैं तो उसका आंसर आ जाता है, यानी कि जो हमारे पास सिग्मा एक्स आता है, यहीं पे लिख लेते हैं कि जो सिग्मा समेशन एक्स है वो आ जाता है 402। ये हमारे पास समेशन एक्स आ गया। अब इसका जो इंफॉर्मेशन है वो हम लिख लेते हैं। नंबर एक, हमारे पास जो समेशन एक्स है वो बराबर है 402 और एन जो इसकी नंबर ऑफ यानी कितनी वैल्यू है, तो इसकी वैल्यू जो है ये 1 2 3 4 5 6 7 और जो है ये 8 है, तो एन आ जाता है 8। और सेम प्रीवियस क्वेश्चन की तरह यानी कि हमने एक्स बार मालूम करना है। तो एक्स बार इक्वल टू क्या होता है, summation x over N. Student ये भी जो है ये सारे जो हम क्वेश्चन कर रहे हैं ये डायरेक्ट मेथड के ज़रिए कर रहे हैं, ये डायरेक्ट मेथड है।
अब स्टूडेंट यहाँ पर हम वैल्यू लिख लेते हैं 402 जो कि हमारे पास समेशन एक्स की वैल्यू है और एन जो कि 8 है। तो जैसे हम इनको डिवाइड करते हैं तो स्टूडेंट हमारे पास आंसर आ जाता है 50.25। ये हमारे पास आंसर आ गया एक्स बार यानी कि मीन का। अब स्टूडेंट इसको दूसरा मेथड जो है ये हम इनडायरेक्ट मेथड के ज़रिए करते हैं। उसके लिए लेट हम सपोज कर लेते हैं कि हमारे पास जो पी एम है, यहाँ पे हम ये लेट कर लेते हैं कि let P M provisional mean जो है ये हमारे पास 44 है। अब स्टूडेंट इसमें डी मालूम करना है, तो डी का क्या होता है कि x minus forty four, x क्या है 53 और पी एम जो हमने लिया है 44, तो 46 माइनस फोर्टी फोर और 50 माइनस forty four, forty nine minus forty four, fifty two minus forty four, fifty three minus forty four, forty four minus forty four और 55 माइनस फोर्टी फोर। अब स्टूडेंट इनको जो है ये माइनस करके यहाँ पर हम वैल्यू लिख लेते हैं। स्टूडेंट जैसे हमने इनको माइनस करते हैं तो हमारे पास जो है ये 53 में से 44 निकाल लेंगे तो ये 9 आ जाएगा। एज इट इज़ मैं सभी को माइनस करके वैल्यू लिख लेता हूँ। स्टूडेंट ये माइनस करके सारी वैल्यू लिख ली। ये बेसिक हमारे पास ये जो बना है कॉलम ये क्या है डी। अब स्टूडेंट हमने क्या करना है कि हमें यहाँ पर क्या चाहिए, समेशन डी चाहिए। तो जैसे हम इन सभी को जमा करते हैं तो इसका आंसर आ जाता है 50। अब स्टूडेंट ये सारी वैल्यू जो है हम यहाँ पर लिख लेते हैं, जो जो चीज़ें हमारे पास सॉल्व होकर आ गई हैं। समेशन डी है वो कितना आ गया 50, पी एम हमने जो है वो 44 लेट किया हुआ था और एन जो इनकी तादाद थी वो कितनी थी 8 थी। अब स्टूडेंट इसका इंडायरेक्ट का जो फार्मूला है वो एक्स बार इक्वल टू जो है ये पी एम प्रोविजनल मीन कोई एक assume value plus summation D over N आ जाता है, ये समेशन डी। अब इसमें ये वैल्यू पुट कर लेते हैं, पी एम की 44 प्लस समेशन डी की वैल्यू 50 और एन की वैल्यू जो है ये 8। स्टूडेंट करना क्या है कि पहले हमने इनको डिवाइड करना है, 44 एज इट इज़ आ जाएगा। जैसे 50 डिवाइडेड बाय हम 8 करते हैं तो इसका आंसर आ जाता है 6.25। अब ये 6.25 को 44 में अगर हम ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा 50.25। देखें स्टूडेंट यहाँ पर भी हमारे पास 50.25 आया और यहाँ पर भी 50.25 ही आया। तो हम मीन को डायरेक्ट मेथड से करें या इनडायरेक्ट से, आंसर जो है ये सेम आना चाहिए।
यहाँ पे स्टूडेंट एक और क्वेश्चन आ गया, the following table gives the marks obtained by a batch of a candidates in examination in subjects। कि हमारे पास ये कुछ स्टूडेंट्स का बैच था जिन्होंने हिस्ट्री स्टैटिस्ट जिन्होंने हिस्ट्री Statistics और इकोनॉमिक्स में जो है ये कुछ नंबर लिए थे और पूछा क्या क्या है कि in which subject is the level of knowledge highest, कि किस सब्जेक्ट में, इकोनॉमिक्स में, Statistics में, हिस्ट्री में, किस सब्जेक्ट में जो नॉलेज है वो सबसे ज़्यादा है, यानी कि किस में एवरेज जो है वो सबसे ज़्यादा है। तो हम इन सभी के अलग अलग एवरेज यानी कि मीन कैलकुलेट कर लेते हैं। पहले इसको जमा करते हैं, तो जैसे हम इसको जमा करते हैं तो इसका आंसर आ जाता है वन सेवेंटी, इसका आंसर आ जाता है वन सेवेंटी एट। दूसरे का आंसर आ जाता है टू ट्वेंटी थ्री और जो है तीसरे का आंसर आ जाता है टू ट्वेंटी एट। अब ये स्टूडेंट सभी की यानी कि हमारे पास ये जो है ये समेशन में वैल्यू आ जाती हैं। अब इनका अलग अलग कैलकुलेट कर लेते हैं। पहले हम कर लेते हैं कि एक्स बार जो कि हमारे पास हिस्ट्री के लिए है ये किसके बराबर आ जाएगा, समेशन एक्स ओवर एन। अगर हम इसका समेशन एक्स करें तो इसका आंसर जो हमने कैलकुलेट किया था वन सेवेंटी एट है और डिवाइडेड बाई इनकी जो तादाद थी वो कितनी थी, फाइव थी। तो जैसे हम इसको फाइव पे डिवाइड करते हैं तो जो इसका आंसर आ जाता है स्टूडेंट, इसका आंसर हमारे पास आ जाता है thirty five point six, thirty five point six. दूसरा स्टूडेंट जो है ये हम यहाँ पे कर लेते हैं कि एक्स बार कैलकुलेट करना है और ये किसका, ये हमने स्टैट का करना है, तो ये बराबर आ जाएगा समेशन एक्स ओवर एन। तो इसका स्टूडेंट जो हमने समेशन एक्स किया है वो कितना है, टू हंड्रेड ट्वेंटी थ्री, और इसकी जो तादाद एन थी वो फाइव थी। जैसे स्टूडेंट हम इसको जो है ये कैलकुलेट करते हैं तो इसका आंसर आ जाता है फोर्टी फोर पॉइंट सिक्स। अब तीसरा जो इकोनॉमिक्स के लिए था बराबर है समेशन एक्स ओवर एन, इसकी जो हमने यहाँ पे समेशन किया था ये टू हंड्रेड ट्वेंटी एट है डिवाइडेड बाय फाइव, डिवाइडेड बाय फाइव। तो स्टूडेंट जैसे हम इसको डिवाइड करते हैं तो इसका आंसर आ जाता है forty five point six, forty five point six. तो अगर स्टूडेंट उसने पूछा था कि in which subject is the level of knowledge highest, कि किस सब्जेक्ट के अंदर जो नॉलेज है वो सबसे ज़्यादा है, तो यहाँ पे स्टूडेंट हमें जो है ये इकोनॉमिक्स का नज़र आ रहा है कि जो कि फोर्टी फाइव पॉइंट सिक्स से है, तो यहाँ पर जो नॉलेज है ये सबसे ज़्यादा आ जाता है।